नमस्कार साथियों, एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel Avani exam Adda में। गाइस, जिन्होंने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि अगर सब्सक्राइब नहीं करोगे तो आपसे पता नहीं क्या क्या चीज़ें छूट जाएंगी। बहुत इंपॉर्टेंट क्लासें आजकल Avani Exam Adda पर आ रही हैं गाइस, तो आप फटाफट ज्वाइन कर लें और शेयर और सब्सक्राइब करते रहें और बेल आइकन को भी दबा लें ताकि क्लास आपको बैक टू बैक मिलती रहे। तो आइए शुरू करते हैं साइंस के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से रिलेटेड आज एक सीरीज हम लेकर आए हैं, तो उसमें आपको करवाते हैं। तीस बत्तीस क्वेश्चन है आपके, दस मिनट में आपको सारे क्वेश्चन आपको कंप्लीट करवाते हैं। तो गाइज पहला क्वेश्चन है आपके सामने कि सीसा और टिन की मिश्र धातु को क्या कहा जाता है। ऑप्शन है आपके सामने स्टील, उपधातु, गन मेटल या सोल्डर। तो इसमें करेक्ट करेक्ट आंसर जो है तो ऑप्शन डी इसमें आपका करेक्ट आंसर है सोल्डर। सोल्डर जो कि एक टांका जिसको बोल सकते हैं आप, तो जो इलेक्ट्रिक तारों को जो जोड़ने का काम किया जाता है उसको टांका लगाना कहते हैं, वो सोल्डर का ही होता है और वो सीसा और टिन का होता है। अगला क्वेश्चन आप देख रहे हैं कि चूने पत्थर का रासायनिक नाम क्या है। तो चूने पत्थर का रासायनिक नाम क्या है? ऑप्शन है आपके पास calcium sulphate, calcium oxide, calcium carbonate या उपरोक्त सभी। तो इसमें आपका ऑप्शन सी है वो करेक्ट आंसर है, कैल्शियम कार्बोनेट चूने पत्थर का रासायनिक नाम है। अगला क्वेश्चन देखेंगे गाइस, क्वेश्चन नंबर थर्ड है गाइस कि कौन सी विटामिन हमारे शरीर में सबसे अधिक तीव्रता में बनता है। तो हमारे शरीर में कौन सी विटामिन सबसे अधिक तीव्रता में बनती है? ऑप्शन है vitamin A, vitamin B, vitamin C या विटामिन डी। तो आपका करेक्ट आंसर है जो विटामिन डी होने वाला है। विटामिन डी हमारे शरीर में सबसे अधिक तीव्र मात्रा में बनती है, जो कि सूरज की किरणों से भी हमें मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख रहे हैं क्वेश्चन नंबर फोर कि निम्नलिखित में कौन सी मीठी शर्करा है। तो मीठी शर्करा के बारे में बात हो रही है गाइस, ऑप्शन है आपके पास सुक्रोज, ग्लूकोज, फ्रक्टोज और माल्टोज। तो इसमें आपका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी फ्रक्टोज, जो कि मीठी शर्करा होती है। क्वेश्चन नंबर पांच आप देख रहे हैं कि अस्थियों और दांतों में मौजूद रासायनिक द्रव्य है। तो अस्थियों, हड्डियों में और दांतों में जो रासायनिक द्रव्य होता है वो कौन सा होता है गाइस? ऑप्शन आपके पास calcium phosphate, calcium chloride, calcium sulphate, calcium borate. तो इसका करेक्ट आंसर आपका ऑप्शन ए कैल्शियम फास्फेट, ये आपकी अस्थियों और दांतों में मौजूद होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स आप देख रहे हैं कि विटामिन बी टू का अन्य नाम क्या है। विटामिन बी टू को दूसरे नाम से किस नाम से जानते हैं? ऑप्शन है थायमिन, हीमोग्लोबिन या राइबोफ्लेविन या डेक्सट्रोज। तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर है राइबोफ्लेविन। तो राइबोफ्लेविन विटामिन बी टू का दूसरा नाम है guys. Next question, question number seven आप देख रहे हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा एंजाइम लार में पाया जाता है। तो लार में निम्न में से कौन सा एंजाइम पाया जाता है? ऑप्शन है आपके लैक्टोज, डायस्टेस, सुक्रोज या टाइलिन। तो correct answer ptyalin, option D. अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट, शरीर के किस भाग में पित्त का निर्माण होता है? तो पित्त का निर्माण शरीर के किस भाग में होता है? ऑप्शन है आपके सामने यकृत, तिल्ली, पित्ताशय की थैली या अग्नाशय। तो इसका करेक्ट ऑप्शन है आपका ऑप्शन ए, यकृत में।
नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख रहे हैं क्वेश्चन नंबर नाइन, मानव तंत्र में निम्नलिखित में से कौन सा एक पाचक एंजाइम नहीं है? तो पाचक एंजाइम निम्न में से कौन सा नहीं है? ऑप्शन है ट्रिप्सिन, गैस्ट्रिन, टॉयलिन टॉयलिन और पेप्सिन। तो इसमें गैस्ट्रिन है वो एक पाचक एंजाइम नहीं है, बाकी सारे पाचक एंजाइमों में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टेन, कौन सा ग्रंथि अंतःस्रावी और बाह्यस्रावी दोनों प्रकार की होती है? तो ऑप्शन है आपके अग्नाशय ग्रंथि, यकृत, पिट्यूटरी या प्लीहा। तो करेक्ट आंसर आपका अग्नाशय ग्रंथि है गाइस। क्वेश्चन नंबर इलेवन, हीमोग्लोबिन में कौन सा प्रोटीन होता है? तो हीमोग्लोबिन में कौन सा प्रोटीन होता है? एल्यूबिन, एल्यूबिमिन, ग्लोबु ग्लोबुलिन या ग्लोबिन या हेम। तो ऑप्शन सी ग्लोबिन है वो आपके हीमोग्लोबिन में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख रहे हैं क्वेश्चन नंबर बारह, प्रेशर कुकर में खाना जल्दी क्यों पक जाता है? एक जनरल क्वेश्चन है आपके, आ, प्रेशर कुकर में खाना बनता ही है लेकिन कभी सोचा नहीं होगा क्यों बन जाता है। तो ऑप्शन देख लीजिए, क्वथनांक दाब बढ़ने से, या इसमें खाना कम दाब पर बनता है, या ऑप्शन सी कहाँ पकने के लिए ज़्यादा ताप मिल जाता है, या कुकर जिसे पदार्थ से बना होता है वह उष्मा का सुचालक होता है। तो इसमें आपका ऑप्शन ए क्वथनांक बढ़ने से कुकर में खाना जल्दी पक जाता है गाइस। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख रहे हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन, जब जल को जीरो डिग्री सेंटीग्रेड से सौ डिग्री सेंटीग्रेड तक गर्म किया जाता है तो उसका आयतन पे क्या फर्क पड़ता है? तो ऑप्शन धीरे धीरे बढ़ता है या धीरे धीरे घटता है, या पहले बढ़ता है फिर घटता है, या पहले घटता है या फिर बढ़ता है। तो इसका आपका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी, आप जब गर्म करेंगे तो पहले उसका आयतन घटेगा और फिर उसका आयतन बढ़ेगा। अगला क्वेश्चन नंबर चौदह, एंटीजन क्या है? एंटीजन क्या होते हैं? तो ऑप्शन एंटीबॉडी का अवशेष, एंटीबॉडी के विपरीत, एंटीबॉडी के निर्माण हेतु उत्प्रेरक या एंटीबॉडी का फल। तो ऑप्शन सी इसमें करेक्ट है आपका कि एंटीबॉडी के निर्माण हेतु उत्प्रेरक एंटीजन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पंद्रह, कौन सा अंग रोगाणुओं का विनाश करता है और शरीर का पुलिस रक्षक कहलाता है? मतलब शरीर का बॉडीगार्ड निम्न में से कौन सा अंग है? टॉन्सिल, यकृत, वक्र या फिर लसिका ऊतक। तो इसमें आपका करेक्ट आंसर गाइज होने वाला है ऑप्शन बी यकृत। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, हीमोफीलिया रोग है। हीमोफीलिया एक रोग है जो क्या है? देखिए ऑप्शन ए आनुवंशिकी व लिंग सहलंगन, ऑप्शन बी कैल्शियम की कमी से, ऑप्शन सी रुधिर की कमी से, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर आपका गाइज ऑप्शन ए है, आनुवंशिकी और लिंग सहलंगन एक हीमोफीलिया रोग है। अगला क्वेश्चन आप देख रहे हैं कि सर्व सर्व सार्वत्रिक रुधिर दाता रक्त ग्रुप कौन सा है? मतलब जो यूनिवर्सल डोनर है, सर्वदाता रुधिर ग्रुप कौन सा है? तो ऑप्शन ए बी ओ या ए बी। तो इसमें ऑप्शन सी है ओ, तो ओ होता है वो यूनिवर्सल डोनर होता है गाइस। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देख रहे हैं कि आर एच फैक्टर के खोजकर्ता कौन थे? तो आर एच फैक्टर की खोज की थी लैंडस्टीनर और बीनर ने। तो ऑप्शन डी आपका इसमें करेक्ट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 19, बच्चों में बीसीजी का टीका किस रोग के प्रतिरक्षण हेतु लगाया जाता है? तो बीसीजी का टीका बच्चों में क्यों लगाया जाता है? पोलिया की वजह से, चेचक की वजह से, या टीबी के लिए, या खसरा के लिए? तो ऑप्शन सी आपका टीबी के लिए बीसीजी का टीका लगाया जाता है। और क्वेश्चन नंबर 20, हड्डियों और दांतों के निर्माण में मुख्य घटक क्या है? तो हड्डियों और दांतों का निर्माण मुख्यतः किन से होता है? कैल्शियम से, फास्फोरस से, या आयरन से, या ए और बी दोनों से? तो इसका आपका करेक्ट आंसर ए और बी दोनों है। कैल्शियम और फास्फोरस दोनों से हड्डियां और दांतें बनते हैं। अगला क्वेश्चन नंबर 21, किडनी का मुख्य कार्य क्या है? तो किडनी का मुख्य कार्य क्या है? ऑप्शन ए है शरीर से अपशिष्ट पदार्थों का उत्सर्जन करना, शरीर के टेम्परेचर को कंट्रोल करना, ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करना, या पाचन क्रिया में सहयोग करना। तो इसका करेक्ट ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर ऑप्शन ए, शरीर से अपशिष्ट पदार्थों का उत्सर्जन करना हमारे किडनी का मुख्य कार्य है। Next question, next question number 22 guys है आपका, हीमोग्लोबिन का मुख्य घटक क्या है? तो हीमोग्लोबिन का मुख्य घटक क्या है? तो देखिए क्लोरीन, आयरन या कैल्शियम या पोटेशियम। तो आयरन हीमोग्लोबिन में मुख्यतः पाया जाता है आयरन, ठीक है। तो इसका ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शरीर में जो टेम्परेचर है उसको कंट्रोल कौन करता है? तो हमारे शरीर में टेम्परेचर को कंट्रोल करने में लिए निम्न में से कौन सा है? हाइपोथैलेमस या हृदय या सेरिब्रम या त्वचा। तो ऑप्शन ए इसमें आपका करेक्ट है, हाइपोथैलेमस शरीर के टेम्परेचर को कंट्रोल करता है। क्वेश्चन नंबर 24 कि भोजन में उपस्थित शर्करा को माल्टोज में बदलता है कौन? टॉयलिन, पेप्सिन, लाइपेज या रेनिन। तो इसमें करेक्ट आंसर आपका टॉयलिन है। टॉयलिन क्या करता है? हमारे जो भोजन में उपस्थित जो शुगर होती है उसको माल्टोज में बदल देता है guys. Next, next question number 25, मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? तो हमारे शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? पिट्यूटरी ग्रंथि, वृक्क या थायराइड, थायराइड या यकृत। तो यकृत है वो आपकी जो सबसे बड़ी ग्रंथि होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखेंगे 26 नंबर कि रक्त किस प्रकार का ऊतक है? तो रक्त किस प्रकार का ऊतक है गाइस? तो ये उपकला, तंत्रिका ऊतक या संयोजी ऊतक या पेशी ऊतक। तो आपका इसमें करेक्ट ऑप्शन सी संयोजी ऊतक होने वाला है। क्वेश्चन नंबर 27 कि भोजन का अवशोषण शरीर के किस अंग में होता है? तो भोजन हमारा जैसे बॉडी में जाता है तो उसका अवशोषण किस अंग में होता है? बड़ी आंत में, यकृत में या छोटी आंत में या ग्रास नली में? तो ऑप्शन सी छोटी आंत में भोजन का अवशोषण होता है। क्वेश्चन नंबर 28, वृक्क की कार्यात्मक इकाई है। तो वृक्क की कार्यात्मक इकाई क्या है? ऑप्शन न्यूरॉन, नेफ्रॉन, बोमन संपुट या ग्लोमेरुलस। तो ऑप्शन बी इसमें करेक्ट है, नेफ्रॉन है जो वृक्क की कार्यात्मक इकाई है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 29, इबोला क्या है? तो इबोला एक वायरस है, विषाणु है, तो आपका ऑप्शन बी इसमें करेक्ट हो जाता है। अगला क्वेश्चन नंबर 30 है, निम्न का कारण विषाणु है। मतलब कि निम्न जो में से जो बीमारी है वो किस, कौन सी बीमारी है जो विषाणु की वजह से होती है? तो जैसे टिटेनस है, प्लेग है या रेबीज है या कुष्ठ रोग है। तो आपका ऑप्शन सी जो रेबीज है वो वायरस की वजह से होता है। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे क्वेश्चन नंबर थर्टी वन कि रक्त का थक्का बनने में इनमें से कौन सा अवयव मदद करता है? रक्त का थक्का बनाने में जब हमारे घाव लग जाता है तो उसमें जो रक्त का थक्का बनता है वो किसकी वजह से बनता है? Option vitamin A, vitamin D, vitamin K या फोलिक अम्ल। तो इसका correct answer option C vitamin K है गाइज। इसी के साथ ये इकतीस क्वेश्चन का सेट पूरा होता है। कितने क्वेश्चन आपके कंप्लीट हुए comment करके बताइए, और आप जो आपके डिस्प्ले पे जो वीडियो आ रही है उसको क्लिक करके चेकआउट कर लें। तो thank you so much guys for watching this video. Thank you.